हेलो डियर स्टूडेंट्स, तो आज हम लेकर आए हैं आपके लिए M H T C E T M C Qs का Mock Test 12 का वीडियो Solution। सबसे पहली बात तो आई नो कि सी ई टी एग्जाम के लिए बहुत कम दिन बचे हैं, तीन चार दिन ही बचे हैं और आप लोग एकदम अब रेस्टलेस हो रहे हो। लेकिन एक चीज़ याद रखो बच्चों, आपने बहुत मेहनत की है, आप लोग डेढ़ साल से मेहनत कर रहे हो, आपको पता है, मुझे पता है, मुझे आप लोगों पर भरोसा है कि आप लोग एग्जाम में अच्छा परफॉर्म करोगे। लेकिन प्लीज़ अपने स्ट्रेस को अपने ऊपर भारी मत होने दो, रिलैक्स करो, इतना ज़्यादा स्ट्रेस मत लो कि आप पागल हो जाओ और सब कुछ भूल जाओ। अभी लास्ट लास्ट के एक दो मॉक्स जब आप दोगे तो आपको ऐसा लगेगा कि अरे मुझे कुछ भी याद नहीं आ रहा है। टेन्शन लोगे ना बेटा तो करी कराई मेहनत भी वेस्ट हो जाती है। सो रिलॅक्स करा। एवढी, एवढं टेन्शन कशाला घेताय, एक्झामच आहे आणि तुम्ही मेहनत केली आहे, होईल सगळं नीट होईल। एकदम एकदम रिलॅक्स राहा जरा, प्लीज स्ट्रेस कमी घ्या। कारण मी कमेंट्स बघते तर मुलं एकदम चिडलेत, एकदम घाबरलेत, एकदम स्ट्रेसमध्ये झालेत। वी अंडरस्टँड योर स्ट्रेस, लेकिन सिर्फ लास्ट एक दिन या दो दिन या दस दिन के मेहनत के बेसिस पे आपके मार्क्स नहीं आएंगे बेटा। आपने एक साल डेढ़ साल से मेहनत की है, वो एक साल डेढ़ साल की मेहनत आपको आप आगे जाके मार्क्स देने वाली है। So please calm down, please relax, ज़्यादा चिड़ो मत, ज़्यादा स्ट्रेस मत लो, ज़्यादा टेंशन मत लो, सब अच्छे से हो जाएगा। It's our promise, please relax, okay? एकदम काम डाउन रहो, एकदम रिलैक्स करो, सब अच्छे से हो जाएगा, डोंट वरी अबाउट इट, ठीक है? चलो, सो अब बाकी के जितने भी मॉक एग्जाम्स है अच्छे से देना, थोड़ा छोटा छोटा। अभी लास्ट मिनट रिवीजन के लिए मैं आपको एक छोटा सा टिप देती हूँ। आपको क्या करना है, जो छोटे छोटे वन लाइन नोट्स आपने बनाए होंगे, जैसे हर एक चैप्टर के, अ, वन लाइनर्स मार्क करते हैं ना कि दो शुगर के बीच में कौन सा बॉन्ड होता है, प्रोटीन्स के बीच में कौन सा बॉन्ड होता है, वन लाइनर्स, सेला टर्सिका में कौन सा ग्लैंड प्रेजेंट होता है, क्रेनियल नर्व्स का टेबल, सिंपैथेटिक पैरासिम्पैथेटिक नर्व्स का टेबल, ये जो वन लाइनर्स है, छोटे छोटे चैप्टर्स है, अब इनका रिवीजन स्टार्ट करो। अब आपके पास टाइम नहीं है कि आप पूरा वन शॉट वीडियो देखो या पूरा बुक रिवाइज करो, पूरा बुक रिवाइज करने का टाइम नहीं है। वन लाइनर्स मतलब ओवरव्यू देखो, ओवरव्यू रिवाइज करो। और अब आपके टेक्स्ट बुक में जितने भी ब्लू बॉक्स ग्रीन बॉक्स है, वो ग्रीन और ब्लू बॉक्स रिवाइज करना स्टार्ट करो, क्योंकि उनमें से भी क्वेश्चन आते हैं। कौन सा नेशनल पार्क कहाँ पर है, इंडिया का कौन सा एक्सटिंक्ट एनिमल कहाँ पर पाया गया था, जो भी है। सो अब अपने टेक्स्ट बुक के ब्लू बॉक्सेस ग्रीन बॉक्सेस पढ़ना स्टार्ट करो। लास्ट मिनट रिवीजन में ये सब करना पड़ता है। और अभी थोड़ा आठ दस दिन के लिए इंस्टाग्राम फेसबुक बंद कर दो, व्हाट्सएप पे चैटिंग करना बंद कर दो, और जो टाइम मिलता है उस टाइम में आप वन शॉट रिवीजन सुनो, टेक्स्ट बुक को देखो, थ्योरी देखो, जितना हो सके उतना आप बुक्स की तरफ ध्यान दो। आठ दस दिन में भी आपका स्कोर 140 से 180 तक जा सकता है, और जिन बच्चों का स्कोर 60 आ रहा है उनका स्कोर 100 तक पहुंच सकता है। थोड़ा सा भी फोकस ज़्यादा पढ़ाई पे दो। मुझे पता है गणपति भी एक साथ आ गई, एग्जाम भी एक साथ डिक्लेयर हो गया, but you are warriors, you are our warriors, you can do it, we have faith in you, you can do it, तुम्ही करू शकता, आम्हाला तुमच्यावर विश्वास है, ठीक है? रिलैक्स, काम डाउन रह के करो, सब अच्छे से हो जाएगा। चलो पहला क्वेश्चन देखते हैं। पहला क्वेश्चन क्या था हमारा?
Normally genes occur in a pair of chromosomes, but genes of X and Y chromosomes show different gene loci indicating what? तो नॉर्मली अगर हम जीन्स देखेंगे तो हमारे जो जीन्स होते हैं वो पेयर में प्रेजेंट होते हैं, लेकिन एक्स क्रोमोसोम और वाई क्रोमोसोम्स ये दोनों डिफरेंट जीन्स का लोकेशन बताते हैं। मतलब एक्स क्रोमोसोम के ऊपर और वाई क्रोमोसोम के ऊपर अलग-अलग जीन्स अलग-अलग लोकेशन में प्रेजेंट होते हैं। तो ऐसा क्यों है? क्योंकि एक्स क्रोमोसोम वाई क्रोमोसोम से बड़ा है और इसी वजह से एक्स क्रोमोसोम के पास मोर नंबर ऑफ जीन्स है, वाई क्रोमोसोम के पास लेस नंबर ऑफ जीन्स है, जिसकी वजह से इनका लोकेशन भी चेंज हो जाता है। So option number 4 will be the right answer. X chromosome is longer and Y chromosome is shorter, so that is why they both have different loci for their genes. Next question, dash is the hormonal method of birth control. देखो वेसेक्टोमी में क्या होता है, आप वास डिफरेंस कट करते हो, ये सर्जिकल मेथड है। आईयूडी में क्या होता है, इसमें भी आप एक टाइप का टेम्पररी मेथड रखते हो, लेकिन इसमें भी आप कोई पर्टिकुलर डिवाइस अपने यूटरस में या सर्विक्स में इम्प्लांट कराते हो। So this is also one of the temporary method, but it is long term method. Okay, mechanical method है ये। कौन सा मेथड है ये? मैकेनिकल मेथड है। फिर नेक्स्ट अपना आता है फेमिडोम। फेमिडोम केमिकल मेथड है, यानी जेली वगैरह या कोई, अ, स्प्रे वगैरह यूज करना ताकि स्पर्म्स यूटरस तक ना पहुंचे, फेलोपियन ट्यूब तक ना पहुंचे। So this is a chemical method. Hormonal method कौन सा होता है? पिल मेथड, जिसमें प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन जो है उसका उसका लेवल इंक्रीज हो जाता है, जिसके वजह से ओव्यूलेशन स्टॉप हो जाता है। So hormonal method is pill method. Next question, in glycolysis 3 phosphoglyceraldehyde is oxidise to form. देखो ग्लाइकोलिसिस का पाथवे 3 फॉस्फोग्लिसरल्डिहाइड यानी ग्लिसरल्डिहाइड 3 फॉस्फेट आगे जाके क्या बन जाता है, इसमें ऑक्सीडेशन होके हमको क्या मिलता है, 1,3 bis phosphoglycerate. So option number 2 is the right answer. ये तो डायरेक्ट पाथवे में से है। Test tube test tube baby means a baby born. Test tube baby मतलब क्या होता है, जिसमें हम इन विट्रो फर्टिलाइजेशन करते हैं, यानी स्पर्म और एग को ट्यूब के अंदर फर्टिलाइज करते हैं, फिर ये जब जाइगोट आगे जाके एम्ब्रियो बन जाता है तो इस एम्ब्रियो को वापस यूट्रस में शिफ्ट कर देते हैं। सो ऑप्शन कौन सा राइट आएगा, only second option is right. Okay, next question, dash is not the main function of lymph glands. Lymph glands का मेन फंक्शन क्या नहीं है? लिम्फ ग्लैंड में डब्ल्यूबीसी बनते हैं जिनको हम लिम्फोसाइट बोलते हैं। लिम्फोसाइट का काम होता है फैगोसाइटोसिस करना, बैक्टीरिया डिस्ट्रॉय करना। एंटीबॉडीज, क्योंकि लिम्फोसाइट दो टाइप के होते हैं, B lymphocyte and T lymphocytes, तो बी लिम्फोसाइट से एंटीबॉडी बनता है। So this is also the right function. आपको क्या बोला है, which is not the main function of lymph gland. RBC form करना लिम्फ ग्लैंड का फंक्शन नहीं है, आरबीसी बोन मैरो से बनता है। Next question, which of the following component of sewage is live component. देखो ह्यूमन एक्सक्रीटा यानी human potty, it is a dead component. Domestic waste मतलब अपने घर का कचरा, dead component. Organic matter dead component, लेकिन माइक्रो ऑर्गेनिजम्स लिविंग होते हैं। So option number A is the right answer. Next question, the main use of agrochemical pesticides is to. Agrochemical pesticides मतलब क्या होते हैं, एग्रीकल्चर में यूज किए जाने वाले pesticides. To develop pesticide resistance in pest, no, pest को और स्ट्रॉन्ग थोड़ी बनाना है, पेस्ट को किल करना है। To reduce productivity, no.
Contaminate soil environment, no. To control harmful pest, yes. हम कोई भी केमिकल क्यों यूज करते हैं? हार्मफुल पेस्ट को मारने के लिए। So option number four is the right answer. Which is a confirmatory test for typhoid? Typhoid के लिए कौन सा टेस्ट होता है बेटा? Widal test. यस, देखो इसमें और इसमें स्पेलिंग देखो, ये स्पेलिंग और ये स्पेलिंग में से ये वाला स्पेलिंग राइट है, सो प्लीज स्पेलिंग एक बार चेक करो। ओके, ये स्पेलिंग राइट वाला स्पेलिंग है, अच्छे से ध्यान दे के आंसर टिक करना। The study of blood is called as haematology. Immunology यानी इम्यून सिस्टम का स्टडी, एंजियोलॉजी यानी कि हमारे ब्लड वेसल्स का स्टडी, ऑस्टियोलॉजी यानी बोन का स्टडी, हिमेटोलॉजी यानी कि अपने ब्लड सेल्स के, अ, ब्लड्स का स्टडी, ब्लड सेल्स का study. Artificial insemination refer to, artificial insemination मतलब क्या होता है? जब आप स्पर्म को डायरेक्ट वजाइना या फेलोपियन ट्यूब में इंजेक्ट करते हो, तो artificial introduction of sperms into the vagina. Okay, हम डायरेक्ट ओवरी में नहीं करते हैं। Okay, transfer of sperms of husband to a test tube containing ova, नहीं, इसमें भी नहीं होता। आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन में टेस्ट ट्यूब का यूज नहीं होता है, ये आईवीएफ टेक्नोलॉजी में होता है। Transfer of sperm of a healthy donor to a test tube, no, this is also wrong. So option number one is the right answer. Surgical removal, removal of uterus, ये आपके टेक्स्ट बुक के ब्लू बॉक्स में दिया है। जब किसी फीमेल को यूटरीन कैंसर हो जाता है तो उसका यूटरस रिमूव कर देते हैं सर्जरी करके, और उसको हम बोलते हैं हिस्टेरेक्टोमी। ट्यूबेक्टोमी में फेलोपियन ट्यूब कट करते हैं, वेसेक्टोमी में वास डिफरेंस कट करते हैं, एनाटोमी यानी कि study of internal structure. In tomato polygalacturonase causes fruit softening by degrading what? By degrading its outer membrane, that is pectin layer. टमाटर जल्दी क्यों सड़ जाता है? क्योंकि ये जो मेम्ब्रेन है, ये, ये जो पॉली, पॉलीगैलेक्टोयूरोनेज एंजाइम है, ये पेक्टिन को डिग्रेड कर देता है। Next question, fruit production in grapes is increased by application of. देखो मैंने आपको बताया था जब हम प्लांट हार्मोन्स के बारे में पढ़ रहे थे, हमारे लंबे लंबे साइज के जो ग्रेप्स होते हैं, इसकी हाइट किसके वजह से बढ़ती है? गिबरलिन हार्मोन्स के वजह से। So option number three is the right answer. Point out the odd one. Ovule female reproductive part है, ओवरी फीमेल, न्यूसेलस फीमेल, लेकिन टेप्टम मेल्स में मिलता है। So this is the odd one out. Next, oestrogen and testosterone are dash hormones. Oestrogen and testosterone कौन से टाइप के हार्मोन्स है ये देखो, नाइन्थ चैप्टर में केमिकल नेचर में मैंने आपको बोला था ये पढ़ने के लिए। तो ईस्ट्रोजन कौन से कैटेगरी में आता है? स्टेरॉइड हार्मोन्स में आता है। क्लास इलेवेंथ बायोमोलिक्यूल चैप्टर में भी हमने पढ़ा था ना। Yes. Next, which of the following plant absorb water from air. तो हमने देखो पढ़ा था सिक्स्थ चैप्टर में कि कुछ कुछ प्लांट्स होते हैं जो एयर का मॉइस्चर एब्जॉर्ब करते हैं और उनके पास मॉइस्चर एब्जॉर्ब करने के लिए स्पेशल टिश्यू होता है जिसको हम बोलते हैं वेलामेन टिश्यू। तो वेलामेन टिश्यू की मदद से कौन वाटर एब्जॉर्ब करता है? Epiphyte. So option number one is the right answer. What happens during joint diastole? Joint diastole में क्या होता है? देखो पहले आपका एट्रियल सिस्टोल होता है फॉर 0.1 सेकेंड, फिर आपका वेंट्रिकल सिस्टोल होता है फॉर 0.3 सेकेंड्स, और इसी टाइम पे आपका जॉइंट डायस्टोल होता है। इसी टाइम पे क्या होता है, देखो यहाँ पे आपका एट्रियल सिस्टोल चालू हो जाता है और इसी टाइम पे joint, sorry this is atrial diastole, एक मिनट रुको।
ये देखो, इसी टाइम पे आपका एट्रियल डायस्टोल चालू रहता है पूरा 0.7 सेकेंड्स के लिए। रुको, पूरा मिटा के वापस बताती हूँ। ये देखो, ये आपका एट्रियल सिस्टोल है, यानी जब एट्रियम कॉन्ट्रैक्ट होता है 0.1 सेकेंड, ठीक है। फिर यहाँ से आपका वेंट्रिकल्स का कॉन्ट्रैक्शन चालू होता है फॉर 0.3 सेकेंड्स, और फिर वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्शन होने के बाद आपका जॉइंट डायस्टोल होता है, जॉइंट डायस्टोल होता है फॉर 0.4 सेकेंड्स, और इसी टाइम पे आपका एट्रियल का ये चालू हो जाता है डायस्टोल, एट्रियल डायस्टोल, जिसको हम बोलते हैं 0.7 सेकेंड्स के लिए। सब लोग चैप्टर नंबर 8 में जो आपको ग्राफ दिया गया है वो ग्राफ देखो। तो जॉइंट डायस्टोल में आपके एट्रियम और वेंट्रिकल्स दोनों एक साथ रिलैक्स करते हैं, जिसको बोलते हैं हार्ट इज रिलैक्सिंग। अब ये देखो नेक्स्ट क्या बताया गया है, मैच द फॉलोइंग। ट्यूबेक्टोमी मतलब क्या होता है, फेलोपियन ट्यूब कट कर देना तो आपका ब्लॉक, गैमेट ब्लॉक हो जाएगा, यानी फर्स्ट का आंसर है फोर्थ, फर्स्ट का आंसर है फोर्थ, तो ये ऑप्शन और ये ऑप्शन अब चेक करो। सेकेंड, ओरल पिल्स क्या करता है, ओरल पिल्स आपके क्या करेगा, it will inhibit ovulation, it will inhibit ovulation and implantation, यानी कि ये हार्मोनल लेवल चेंज कर देगा जिसकी वजह से ओव्यूलेशन नहीं होगा। ओके, सो टू का टू, तो ये देखो टू का टू, और चेक करो। डायफ्राम क्या करते हैं, डायफ्राम हम टेम्पररीली एक साल के लिए, दो साल के लिए फीमेल के सर्विक्स में फिक्स कर देते हैं, जिसकी वजह से आपका उधर पे एम्ब्रियो इम्प्लांट ही नहीं हो सकता। सो ऑप्शन नंबर थ्री का वन और वन, ये भी राइट है। एंड आईयूडी, आईयूडी यानी इंट्रा यूटेरिन डिवाइसेस, इसकी मदद से क्या होता है, अगर हार्मोन रिलीजिंग या कॉपर रिलीजिंग आईयूडी है तो उसके वजह से स्पर्म्स की डेथ हो जाएगी, फैगोसाइटोसिस होता है। सो ऑप्शन नंबर फोर का आंसर है थ्री। तो ये लास्ट वाले ऑप्शन में सारे ऑप्शंस मैच कर रहे हैं। So option number four is the right answer. Which enzyme catalyses conversion of citric acid to isocitric acid? ये देखो आपका सिट्रिक एसिड आइसोसिट्रिक एसिड में बनाने के लिए कौन सा एंजाइम यूज होता है, aconitase. In the first step of glycolysis glucose is phosphorylated, और ये ग्लूकोज फॉस्फोराइलेट करने के लिए ये अपना किधर से लेते हैं हम ये फॉस्फोरस ग्रुप, एटीपी से। Next, in a normal healthy man, in a normal healthy man the kidney controls, normal healthy man में किडनी क्या कंट्रोल करता है, होम्योस्टेसिस और ऑस्मोरेगुलेशन। ऑस्मोरेगुलेशन मतलब क्या होता है, balance of salt and water in the body. So option number two is the right answer. Next question, where does meiosis occur in ovule? Ovule में मियोसिस किधर होता है, ओव्यूल यानी फीमेल गैमेट। तो ये अपना मेगास्पोर मदर सेल है, मेगास्पोर मदर सेल में मियोसिस होता है और हमको मेगास्पोर्स मिलते हैं। मेगास्पोर मदर सेल कैसे बनता है, आर्कियोस्पोरियम से। सो, ये देखो ये आपका आर्केस्पोरियम है, आर्केस्पोरियम से मेगास्पोर मदर सेल बनेगा, मेगास्पोर मदर सेल में मियोसिस होगा, मियोसिस की वजह से मेगास्पोर बनेगा और इंटीग्यूमेंट तो ओव्यूल का आउटर लेयर होता है। ओके, एक मिनट रुको।
ओके, अब आगे देखो क्या बताया गया है। हाँ हाँ, ability of an organism which enable it to live in an environment is called as what? किसी भी ऑर्गेनिज्म को अगर एनवायरनमेंट में सर्वाइव करना है तो उसके पास कौन सी एबिलिटी होनी चाहिए? Adaptation. Which of the following is a sex linked trait? देखो बाल्डनेस यानी टकलू हो जाना, ये तो किसी भी रीजन के वजह से हो सकता है, it is not sex linked trait completely. Deafness यानी बहरा हो जाना, इसके रीजन बहुत सारे होते हैं। Total blindness is also not genetic, colour blindness is genetic. Sex linked trait आपका हीमोफोलिया है, यानी हीमोफीलिया का जो जीन है वो फीमेल सेक्स के पास होता है, किसके मतलब एक्स क्रोमोसोम के पास होता है, किसके पास होता है? एक्स क्रोमोसोम के पास होता है। सो सेक्स क्रोमोसोम के ऊपर जो कैरेक्टर डिपेंड करता है उसको सेक्स लिंक्ड ट्रेट बोलते हैं। बाकी आपका baldness, deafness and total blindness ये ऑटोसोमल है। कैसा है ये? ऑटोसोमल जेनेटिक डिसऑर्डर है। बाला मूवी देखा है ना आपने आयुष्मान खुराना का, उसमें उसको जेनेटिक डिसऑर्डर रहता है, उसके पप्पा के बाल चले जाते हैं तो आयुष्मान खुराना के भी बाल झड़ जाते हैं। That is autosomal trait, it is not sex linked trait. Next, transcription is a process by which, transcription में क्या होता है? डीएनए से एमआरएनए, एमआरएनए से प्रोटीन, तो डीएनए से एमआरएनए बनता है उसको बोलते हैं transcription. So RNA molecule is synthesized, ये थर्ड ऑप्शन रॉन्ग है, it is synthesized from DNA not from ribosome. Next question, the chromosomes are usually classified on what basis? देखो ये क्रोमोसोम्स का स्ट्रक्चर है, क्रोमोसोम के सेंट्रोमियर का पोजीशन किधर पे है उसके बेसिस पे हम क्रोमोसोम को अलग-अलग स्ट्रक्चर और अलग-अलग नाम देते हैं। Choose the correct option. In human female the blastocyst is, देखो हमारे ह्यूमन फीमेल का जो ब्लास्टोसिस्ट होता है, ये ब्लास्टोसिस्ट में हमको क्या देखने को मिलता है कि बाहर की तरफ जो ट्रोफोब्लास्ट के सेल्स होते हैं और अंदर की तरफ इनर मास सेल्स होते हैं, इनर सेल मास। तो ये जो ट्रोफोब्लास्ट के सेल्स है, ये ट्रोफोब्लास्ट क्या करेंगे, हमारे ब्लास्टोसिस्ट को एंडोमेट्रियम के लेयर में इम्प्लांट होने में हेल्प करेंगे। Which cells produce hole in plasma membrane of infected cells in inflammatory response? मतलब समझो कि अगर आपकी बॉडी में कोई एंटीजन घुसा है और इन्फ्लेमेशन हो रहा है, तो ये जो एंटीजन है, ये एंटीजन के प्लाज्मा मेम्ब्रेन को ब्रेक करने की रिस्पॉन्सिबिलिटी किसकी होती है? किलर सेल्स की। किसकी होती है? किलर सेल्स की। So option number 2 is the right answer. Okay, next question, lactic acid converted into alcohol in process is called. Lactic acid जब अल्कोहल में कन्वर्ट हो जाता है तो उसको हम क्या बोलते हैं? यस एवरीबॉडी, उसको हम बोलते हैं फर्मेंटेशन प्रोसेस। कौन सा प्रोसेस बोलते हैं? Fermentation. Okay, all right, next question, introduction of exotic species may pose threat to native species due to. देखो बाहर से अगर कोई एलियन स्पीशीज आपके इधर आ गया, कोई बाहर से प्लांट या एनिमल आपके एरिया में आ गया जहाँ पे आपके एरिया के प्लांट और एनिमल रहते हैं, तो बाहर से आए हुए प्लांट या एनिमल को मारने के लिए आपके पास कोई सोल्यूशन नहीं है।
तो आपके पास बाहर से आए हुए स्पीशीज के अगेंस्ट कोई बायोलॉजिकल कंट्रोल नहीं है, इसीलिए वो स्पीशीज क्या करेगा, वो जैसे अभी कोरोना वायरस बाहर से आया था उसके अगेंस्ट कोई दवा नहीं थी हमारे पास, तो we don't have its natural biological control, इस वजह से वो जल्दी स्प्रेड हो जाता है because of the absence of natural biological control. Clone is a dash. देखो आपके टेक्स्ट बुक में पीछे आंसर की में आंसर गलती से गलत सिलेक्ट हो गया है। क्लोन कब बनते हैं? जब असेक्सुअल रिप्रोडक्शन में, जैसे अमीबा, अमीबा के सेल्स से जो दो डॉटर सेल्स बनती है दोनों सेम दिखते हैं, दोनों अपने पेरेंट्स के जैसे दिखते हैं, तो इसको हम बोलते हैं क्लोन, यानी same to same copy. Sexual reproduction में क्लोनिंग नहीं होगा, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में हमेशा वेरिएशन मिलेगा क्योंकि मेल गैमेट और फीमेल गैमेट फ्यूज होता है। असेक्सुअल रिप्रोडक्शन में गैमेट का फ्यूजन होता ही नहीं है। So option number two is the actual right answer. Please इसको करेक्ट करो, इसको बोनस मार्क्स में काउंट करो। Option number one is the wrong answer. Okay, next answer. Genetic code translates the language of. Genetic code मतलब क्या होता है? आपके एमआरएनए के ऊपर ये जो कोडॉन्स प्रेजेंट है इसको हम जेनेटिक कोड बोलते हैं। क्या बोलते हैं इसको हम? जेनेटिक कोड। तो ये जेनेटिक कोड क्या करता है? ये हमको प्रोटीन की इंफॉर्मेशन बताता है। So it translates the information of RNA into proteins. So option number two is the right answer. The genetically engineered bacteria have been used for commercial production of G M O, G M O, genetically modified organism. हमने कौन से पर्टिकुलर हार्मोन प्रोडक्शन के लिए यूज किया है? ह्यूमन इंसुलिन के लिए हमने ई कोलाई यूज किया है। So this is genetically modified organism. Okay, next question. A patient with myxoedema would be expected to have. Myxoedema मतलब क्या होता है? मिक्स ओडिमा यानी कि हाइपोथायरॉयडिज्म, यानी थायराइड हार्मोन की कमी हो जाना, हाइपोथायरॉयडिज्म। तो इसके वजह से किसी भी ह्यूमन का बीएमआर लो हो जाता है, तो उसको बोलते हैं मिक्सोडीमा, यानी उसका बेसल मेटाबॉलिक रेट, उसका मेटाबॉलिज्म प्रोसेस स्लो हो जाता है। Which of the following statement is correct? इसमें से करेक्ट स्टेटमेंट कौन सा है? Blood is, water is heavier than blood, no. Blood is a mixture of water, no. It is a blood and water have the same density, no. Blood water से हैवी होता है क्योंकि ब्लड के पास हैवी कॉर्प्यूसल्स होते हैं। Two individual of two different population fails to interbreed because of dash isolation. मतलब समझो कि ऐसे टाइप का आइसोलेशन आपको देखने को मिल रहा है, ये दोनों का स्पीशीज सेम है लेकिन दोनों के रहने की जगह अलग-अलग है। समझो ये रूरल एरिया से है और ये अर्बन एरिया से है, तो दोनों का रहन सहन अलग है, दोनों का बिहेवियर अलग है, इस वजह से इसको बोलते हैं बिहेवियरल आइसोलेशन। ये दोनों एक दूसरे के साथ रिप्रोड्यूस नहीं कर पाते। जैसे गांव की छोरी के साथ शहर के छोरे की शादी कराएंगे तो जरूरी नहीं है कि वो कंपैटिबल हो, पसंद नहीं आता है कभी-कभी एक दूसरे को लोग। Next question, what is the direction of micropyle in anatropous ovule? Anatropous ovule मतलब क्या होता है? उल्टा ओव्यूल। तो उल्टा ओव्यूल में माइक्रोपाइल का डायरेक्शन नीचे की तरफ होता है। Memory cells are nothing but immunological memory cells जो हमारे दिमाग में अपने एंटीजन की मेमोरी स्टोर करके रखते हैं। Next question, Deficiency of nutrient in soil is because of, देखो ये आपने बचपन में एट नाइन्थ में पढ़ा है, सॉइल इरोजन क्या होता है। सॉइल इरोजन में क्या होता है, आपके सॉइल का सारा न्यूट्रिएंट्स पानी में बह जाता है। प्लांट की ग्रोथ कंटिन्यू होएगी तो सॉइल के न्यूट्रिएंट्स खत्म हो जाते हैं। लीचिंग प्रोसेस, लीचिंग प्रोसेस यानी कि आपका न्यूट्रिएंट कम होते जाना और ज़्यादा से ज़्यादा टॉक्सिक होते जाना। तो इन सारे रीज़न की वजह से हमारी सॉइल की क्वालिटी कम हो जाती है। So all of the above. Full form of GEAC, genetic biotechnology chapter में हमने पढ़ा था, genetic engineering approval committee, option number 3 is the right answer. Next question, the inelasticity in walls of arteries indicates a condition called. हमारे आर्टरी का वॉल जब इनइलास्टिक हो जाता है तो इस, जब ये इनइलास्टिक हो जाता है तो इस कंडीशन को क्या बोलते हैं, आर्टेरियोस्क्लेरोसिस। और अगर इसके ऊपर फैट डिपोजिशन हो गया तो उसको बोलेंगे atherosclerosis. Next question, purines in RNA are, देखो प्यूरिन्स दो टाइप के होते हैं। मैंने आपको कौन सा स्टेटमेंट याद रखने बोला था, ऑल गॉड्स आर प्योर, यानी एडिनाइन एंड गुआनाइन मतलब प्यूरिन। प्योर क्या बोला मैंने, ऑल गॉड्स आर प्योर, तो प्योर से प्यूरिन आता है, ओके। तो adenine and guanine are purine, और जो बच गया cytosine, thymine, uracil, they are pyrimidine. Purine और पिरिमिडिन में क्या डिफरेंस होता है, प्यूरिन के पास डबल रिंग होता है, पिरिमिडिन के पास सिंगल नाइट्रोजन रिंग होता है। The first enzyme used in production of DNA fragments is restriction enzyme. Between cretinism and myxoedema, the common factor is that. देखो क्रेटिनिज्म बच्चों में होता है और मिक्सोडीमा अडल्ट में होता है, दोनों में क्या कॉमन है, इन दोनों में आपका ग्रोथ हार्मोन बनना स्टॉप, ये क्या बोलते हैं, आपका थायरोक्सिन हार्मोन बनना, आपका थायरोक्सिन हार्मोन बनना स्टॉप हो जाता है। Khorana get got the Nobel prize on which of the following. हमारे जो डॉक्टर खुराना थे इनको, इनको किस चीज के लिए नोबेल प्राइज मिला, जेनेटिक कोड आर्टिफिशियली सिंथेसाइज करने के लिए, यानी आर्टिफिशियली एमआरएनए सिंथेसाइज करने के लिए। Next question, who gives right biopatent to inventor. हमारे इन्वेंटर को बायोपेटेंट कौन ग्रांट करता है, गवर्नमेंट। नेक्स्ट क्वेश्चन, सीसीके मतलब क्या होता है, सीसीके मतलब कि आपका कोलेसिस्टोकाइनिन। सीसीके मतलब क्या होता है, आपका कोलेसिस्टोकाइनिन, यानी जो स्टमक में प्रेजेंट होता है डाइजेशन में हेल्प करता है। Female gametophyte of angiosperm is mostly, एक फीमेल का गैमेटोफाइट है, इधर पे तीन एंटीपोडाल के सेल्स हैं, समझो 3 सेल्स एंड 3 न्यूक्लियाई, एक सेल के अंदर एक न्यूक्लियाई है, नीचे दो सिनर्जिड्स है, एक एग सेल है, तो इधर पे 3 सेल है और 3 न्यूक्लियाई है, और बीच में, बीच में आपको 2 सेल देखने को मिलेंगे, ये दोनों फ्यूज होके एक बन जाते हैं, तो दिखने में ये एक दिखते हैं बट एक्चुअली इसके अंदर न्यूक्लियस कितना होता है, 2 न्यूक्लियस होता है। तो टोटल, टोटल अगर देखा जाए तो एक एम्ब्रियो सैक के अंदर सेल कितने हैं, 7, और न्यूक्लियस कितने हैं, 8। So option number D is the right answer. ठीक है, next question, which of the following two bacteria are very useful in genetic engineering, E coli and agrobacterium. ये तो आंख बंद करके भी पता चल जाएगा। Water is needed for elimination of 1 gram of urea. 1 gram urea dissolve करने के लिए कितना पानी चाहिए, 50 M L water. In which function Sertoli cells are involve. हमारे सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल के अंदर ये बीच बीच में जो सर्टोली सेल्स होते हैं ये क्या करते हैं, ये हमारे डेवलपिंग स्पर्म्स को न्यूट्रिशन प्रोवाइड करने में हेल्प करते हैं। क्या करते हैं, न्यूट्रिशन प्रोवाइड करने में हेल्प करते हैं।
In process of growth and cell maturation, what are organic compounds produced by living plant cells? और कौन से ऑर्गेनिक सब्सटेंसेस प्रेजेंट है हमारे लिविंग प्लांट सेल्स में? Yes, vitamin, alkaloids, fatty acids नहीं है। So is it hormone? Yes. Next question, repressor protein is made up from. Repressor protein जो लैक ओपेरॉन में यूज होता है वो किधर से बनता है? आपके रेगुलेटरी जीन से। ये रिप्रेसर प्रोटीन ऑपरेन, ऑपरॉन रीजन के पास चला जाता है अगर पहले आरएनए पॉलीमरेज नहीं गया तो। एक बार ये रिप्रेसर प्रोटीन जाता है आपके ऑपरेटर रीजन के पास, उधर पे जाके ये आरएनए पॉलीमरेज को ब्लॉक कर देता है, जिसकी वजह से आगे प्रोटीन सिंथेसिस नहीं होगा। The diencephalon lies below. Diencephalon मतलब थैलेमस एंड हाइपोथैलेमस। किधर प्रेजेंट होता है डायनसेफेलॉन? हमारे मिड ब्रेन के और पॉन्स वेरोला के नीचे, यानी कि it lies below the mid brain, इधर पे मिड ब्रेन आएगा and above the pons varolii. Next question, Fehling solution is use for detection of. Basically Fehling solution हम किस लिए यूज करते हैं? प्लांट्स में यूज करते हैं, ठीक है, प्लांट्स के सैंपल में यूज करते हैं। और किस चीज के लिए टेस्ट करते हैं? ग्लूकोज प्रेजेंट है कि नहीं है। So option number 3 is the right answer. Antibodies are, antibodies म्हणजे काय असतं? अँटीबॉडीज मतलब ग्लोब्युलिन्स, इम्युनोग्लोब्युलिन्स, जो इम्यून सिस्टम को प्रोटेक्ट करने वाली प्रोटीन्स है, immunoglobulins. Next question, if pollen tube spore through lower end a chalaza of the ovule it is called dash. देखो क्या बोला गया है, अगर आपका ये पोलन ट्यूब जो है it enters towards the lower end, ये आपके लोअर एंड की अंदर एंट्री ले रहा है। देखो आपका ये जो पोलन ट्यूब है, ये पोलन ट्यूब चलाजा के पास से अंदर जा रहा है, ये पोलन ट्यूब है ये चलाजा के पास से अंदर जा रहा है और फिर आपके माइक्रोपाइल तक जाएगा। तो इसको हम क्या बोलेंगे? चलाजोगैमी। क्या बोलेंगे? चलाजोगैमी। पोरोगैमी क्या होता है? पोरोगैमी क्या होता है? यस एवरीबॉडी। मीसोगैमी क्या होता है? सिनगैमी क्या होता है? पता करो और चैट बॉक्स में बताओ। Next question, the term sphygmos in sphygmomanometer means. देखो ब्लड प्रेशर काउंट करने के लिए डॉक्टर ने आपके हाथ में वो पंप लगाया रहेगा, उसको बोलते हैं स्पिग्मोमैनोमीटर। वो क्या एक्चुअली क्या काउंट करता है? वो आपका पल्स काउंट करता है। Next question, pollination through the agency of insect is known as. Insect pollination किसके वजह से होता है? एंटोमोफिली के वजह से। Anemophily wind pollination, hydrophily water pollination and ornithophily क्या होता है? Bird pollination. Okay, next question, transpiration will increase with the increase in dash. Transpiration बढ़ाना है तो धूप बढ़ानी पड़ेगी, धूप बढ़ाना है तो ह्यूमिडिटी बढ़ानी पड़ेगी, यस, या टेम्परेचर बढ़ाना पड़ेगा, जिसके वजह से आपका ट्रांसपिरेशन फास्ट हो जाता है। So it occurs because of temperature. Hyper secretion of growth hormone in childhood, अगर बचपन में ग्रोथ हार्मोन ज्यादा प्रोड्यूस हो गया तो हमारी बॉडी जायंट के जैसे बन जाती है, जिसको हम बोलते हैं gigantism. What will be the blood group when both antigens A and B is present? The blood group will be A and B. Okay, next question. The part of the brain which has control over the endocrine system is known as neurohypophysis.
या आप उसको बोल सकते हो हाइपोथैलेमस। क्या बोल सकते हैं? हाइपोथैलेमस। क्योंकि हाइपोथैलेमस क्या करता है, ये हमारी बॉडी का थर्मोरेगुलेटर है, मास्टर ग्लैंड है, ये सब कंट्रोल करता है। Next question, most evident proof of evolution is. Evolution सबसे पहले किधर देखा गया था? फॉसिल्स की मदद से। किसकी मदद से पाया गया था? फॉसिल्स की मदद से। Next question, which of the following is most common edible mushroom? Agaricus bisporus. Next, which antibiotics is produced by Streptomyces venezuelae? देखो स्ट्रेप्टोमाइसिस वेनेजुएले से कौन सा एंटीबायोटिक बनता है? क्लोरोमाइसिटिन। मैंने आपको बोला ना टेक्स्ट बुक में जितने भी टेबल्स है वो रिवाइज करना स्टार्ट करो। देखो राइजोबिया का फंक्शन क्या बताया गया है? राइजोबिया क्या करता है? Rhizobia is a free living organisms जो रूट नोड्यूल्स के अंदर ही अपना काम करेगा। So it works under the root nodule only. Next question, what will happen if we remove apical bud in a flowering? अगर हम अपने फ्लावर में से ये एपेक्स वाला बड निकाल दें तो क्या होगा? हमको लेटरल ब्रांचेस देखने को मिलने लगेंगी। So promotion of lateral branches will take place. Who proposed the theory of natural selection? Natural selection किसने प्रपोज किया? Yes, natural selection theory was given by Charles Darwin. Okay, तो अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या दिया गया है। From bacteria to man nearly dash is universal code for phenylalanine. देखो आ, हमारे निरेन निरेनबर्ग और मैथी, फिर आ, और कौन थे बताओ? निरेनबर्ग और मैथी, खोराना, गमाव, इन सब लोगों ने मिलकर हमको ये बताया कि फिनाइल एलेनिन के लिए, मतलब जब अलग-अलग अमीनो एसिड के लिए कोडॉन के ऊपर स्टडी कर रहे थे तो फिनाइल एलेनिन के लिए एक यूनिवर्सल कोड क्या देखा गया? U U U is the universal code for bacteria and man and for every living organism. तो mostly this is the universal code for all the living organisms for phenylalanine. जैसे A U G is the start codon for all the organisms और ए यू जी से एक ही अमीनो एसिड बनता है, दैट इज मिथियोनिन। तो कुछ कुछ कोडॉन्स ऐसे हैं जो स्पेसिफिक है, जो आप पूरे यूनिवर्स में सारे ऑर्गेनिजम्स पे सेम लागू होते हैं। Next question, the hormone which is responsible for proper growth of the body is secreted by anterior pituitary, that is growth hormone, या आप इसको बोल सकते हो somatotropin releasing hormone. Okay, next, heart beats are accelerated by. देखो हमारा जो ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम होता है उसमें एक नर्वस सिस्टम है सिंपैथेटिक और एक है पैरासिम्पैथेटिक। तो सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम क्या करता है, कुछ चीज़ों को इंक्रीज करता है और पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम उसका एंटागोनिस्टिक काम करता है। So heart beat is increased by sympathetic and decreased by parasympathetic, because sympathetic nervous system produces excitement hormone adrenaline and parasympathetic nervous system produces relaxin hormone, that is acetylcholine. Next question, which of the following fossil is recovered from Shivalik Hills of India? तो इंडिया के शिवालिक हिल्स में कौन से पर्टिकुलर स्पीशीज का फॉसिल फ्यूल देखने को मिला था? Ramapithecus. Dash does not play a role in blood coagulation. Blood coagulation में कौन से पर्टिकुलर चीज का रोल प्ले नहीं होता है? Vitamin D, because vitamin D is related to bone formation and bone development.
Endometrium is present in, endometrium बेटा किधर प्रेजेंट रहता है? मदर के निपल्स में, प्लेसेंटा में? No, it is present in uterus. Function of gall bladder is, class 11th human nutrition chapter, it stores bile juice. Bile juice की वजह से क्या होता है? आपके डाइजेशन में इंप्रूवमेंट होती है, यानी लाइपेज एंजाइम एक्टिवेट होता है। Glucose 6 phosphate and fructose 6 phosphate are isomers of each other. दोनों का, अ, मॉलिक्यूलर फार्मूला सेम है, C six H twelve O five P. Okay, इधर पे भी C six H twelve O five P, but एक आपका 6 रिंग कंपाउंड है, एक आपका 5 रिंग कंपाउंड है। So both are molecularly same but their structural formation is different, so they are isomers of each other. Which of the following was not proposed by Mendel? Dominance first law Mendel ने दिया, सेग्रीगेशन सेकंड लॉ मेंडल ने दिया, इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट थर्ड लॉ मेंडल ने दिया, लेकिन इनकम्प्लीट डोमिनेंस नियो मेंडलिज्म में पढ़ा गया था, which was not given by Mendel. Next question, DNA is heated in denaturation step. PCR के 3 स्टेप होते हैं, denaturation, annealing and extension. Denaturation 90 to 92 degree Celsius में होता है, annealing 55 degree Celsius and extension 72 degree Celsius में। तो डीनेचुरेशन के लिए 90 टू 92 यानी 91 डिग्री एवरेज देखा जाता है। So option number 4 is right answer. आप 3 और 4 में कंफ्यूज हो सकते हो, तो आपको ये एग्जैक्ट वैल्यू पता होनी चाहिए कि 90 टू 92 के बीच में होता है temperature. So 91 is the average temperature. When pollination occurs on the surface of water, उसको हम क्या बोलते हैं? एपीहाइड्रोफिली, पानी के ऊपर, जैसे वैलिसनेरिया में। Starch is changed to maltose by, starch बनाए ग्लूकोज से, तो ये आपका पॉलीसैकेराइड है, पॉलीसैकेराइड को डाइसैकेराइड बनाना है तो ये कैसे कन्वर्ट होता है? अमाइलेज एंजाइम की मदद से, जो हमारे सलाइवा में प्रेजेंट होती है। Yes, starch is change to maltose. Next, the role of renin secreted by kidney is, देखो हमारे रेनिन का क्या फंक्शन होता है बेटा, हमारे किडनी से जो रेनिन एंजाइम आता है वो क्या करता है, हमारे लिवर से जो एंजियोटेंसिन बन रहा है उस एंजियोटेंसिन को एंजियोटेंसिन 1 से एंजियोटेंसिन 2 में कन्वर्ट करता है, और ये एंजियोटेंसिन 2 क्या करेगा, ये हमारे ब्लड प्रेशर को लो करेगा, यानी कि it will lower down the blood pressure and it will help in more absorption of sodium. Atrial natriuretic factor maintain करने में हेल्प करेगा। तो it helps in the conversion of angiotensin 1 to angiotensin 2। Class 11th excretion and osmoregulation में ये पढ़ा है हमने। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाँ आपको मैच द फॉलोइंग करना है। थ्रोम्बोप्लास्टिन क्या होता है, थ्रोम्बोसाइटोपिनिया क्या होता है, पहले जो जो पता है वो कर लेते हैं। थ्रोम्बोसाइटोपिनिया यानी डिक्रीज इन थ्रोम्बोसाइट्स। थ्रोम्बोपोइसिस, पोइसिस मतलब क्या होता है, फॉर्मेशन, एरिथ्रोपोइसिस, ल्यूकोपोइसिस, थ्रोम्बोपोइसिस, पोइसिस वर्ड का मतलब होता है फॉर्मेशन। सो ये आएगा। सो बी का आंसर है 1, चेक करो, बी का आंसर 1 फर्स्ट ऑप्शन में देखने को मिल रहा है, और डी का आंसर है 3। सो यहाँ पे ये दोनों मैच हो रहा है। अब बाकी देखो, थ्रोम्बोप्लास्टिन क्या होता है, थ्रोम्बोप्लास्टिन कन्वर्ट हो जाता है आपके, अ, थ्रोम्बोप्लास्टिन से आपको क्या मिलता है, आपका थ्रोम-, प्रोथ्रोम्बिनेज एंजाइम एक्टिव होता है, यानी एक्ट, अ, आपका फैक्टर नंबर 10 एक्टिवेट होता है। तो it helps in nothing but क्या करता है ये thromboplastin, substance present in thrombocytes which helps in the blood clotting. तो ऑप्शन नंबर ए का आंसर आएगा 4। And thrombocytosis, cytosis means increase, so it helps in the increase of thrombocytes. So option number 1 is the right answer.
Dash niche explains position of organism in an environmental complex. देखो हमने पढ़ा था तीन टाइप के नीश होते हैं, spatial niche, habitat niche and hyper volume niche. Hyper volume niche में क्या होता है, कॉम्प्लिकेटेड एनवायरनमेंट होता है जिसको हम ठीक से एक्सप्लेन नहीं कर सकते। सो इस नीश में आपको कॉम्प्लिकेटेड एनवायरनमेंट देखने मिलता है जहाँ पे ऑर्गेनिज्म की पोजीशन होती है। Dash are the abiotic factors which are agents for pollination. कौन सा फैक्टर अबायोटिक फैक्टर है? बर्ड्स बायोटिक है, लिविंग ऑर्गेनिज्म है, इंसेक्ट लिविंग ऑर्गेनिज्म है, ये भी लिविंग है, लेकिन विंड और वाटर अबायोटिक है। So option number one is the right answer. Transposons are also known as jumping genes जो हमको एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमिफेशियंस में देखने को मिलते हैं। इसके मदद से हम ट्यूमर इंड्यूसिंग प्लास्मिड यूज करते हैं, यानी टी आई जीन यूज करते हैं। Okay, next, lungs are lined by. देखो एक ये क्वेश्चन, एक क्वेश्चन नंबर थर्टी वन आपका रॉन्ग प्रिंट हुआ है आंसर की में, और एक ये वाला क्वेश्चन रॉन्ग प्रिंट हुआ है। हमारे जो लंग्स होते हैं उसका मेम्ब्रेन मॉइस्ट होता है because of the air, okay, लेकिन लंग्स के पास स्क्वैमस एपिथेलियम होता है, क्योंकि स्क्वैमस एपिथेलियम क्या करता है, हमारे लंग्स को कॉन्ट्रैक्ट और रिलैक्स करने में हेल्प करता है, स्ट्रेचेबल कैपेसिटी देता है। तो actually option number two is the right answer, but पीछे ऑप्शन नंबर वन कभी-कभी होता है ऐप के एरर के वजह से जो टेस्ट कट्टा पे हम पेपर अपलोड करते हैं, कभी-कभी अपने आप हम आंसर सही सेट करते हैं पर अपने आप ऑप्शन चेंज हो जाता है फाइनल आंसर की में। So option number one is the actual wrong answer, but option number two is the right answer. So please ये चेक करो। Okay, next question, which of the following is cutinized wall of epidermal cells. So कौन सा इसमें से एपिडर्मल सेल्स के बाहर एक क्यूटीन मेम्ब्रेन बनाता है? क्यूटीन मेम्ब्रेन मतलब क्या होता है? ट्रांसपेरेंट मेम्ब्रेन जो किसी चीज़ को अंदर नहीं जाने देती है, मतलब it is, uh, what do we say, no it is not transparent, it is what do we say, it is impermeable membrane. जैसे लोटस का पत्ता, लोटस के पत्ते में वाटर एब्जॉर्ब नहीं होता है, तो इसके ऊपर क्यूटीन की लेयर होती है, यानी वैक्स की लेयर होती है। सो वैक्सीन लेयर या क्यूटीन लेयर इज इम्परमिएबल। जैसे कि आपका सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन, अ, यानी कि आपके सेल मेम्ब्रेन, आपके रूट में एक सेल वॉल होता है, एक सेल मेम्ब्रेन होती है, तो ये सेल मेम्ब्रेन के बाहर और एक अगर वैक्स की लेयर आ गई तो ये वैक्स की लेयर इसको इम्परमिएबल बना देगी, किसी चीज़ को अंदर नहीं जाने देगी। Blunt ends of passenger and vehicle DNAs are connected by, मतलब समझो कि यह आपका एक, रुको मैं ऐसा एक प्लास्मिड बना रही हूँ, ठीक है, ऐसा एक प्लास्मिड बनाया मैंने और इसमें हमने डोनर डीएनए यानी कि आपका पैसेंजर डीएनए ला के रखा, ठीक है। तो ये पैसेंजर डीएनए का ये वाला जो एंड था और ये वाले डीएनए का जो एंड है, ये दोनों एक दूसरे के साथ बॉन्ड्स बना रहे हैं। तो ये किसके वजह से होता है? डीएनए लाइगेज के एंजाइम की मदद से। किसकी मदद से? डीएनए लाइगेज की मदद से। अच्छा सॉरी, ब्लंट एंड बोला है ना, ये मैंने स्टिकी एंड बनाया, सॉरी सॉरी। देखो ब्लंट एंड मतलब क्या होता है, ये एक डीएनए और ये दूसरा डीएनए, तो इन दोनों को आपस में चिपकाना है तो डीएनए लाइगेज एंजाइम यूज होगा। स्टिकी एंड्स में क्या होता है, ऐसा कुछ डीएनए देखने को मिलता है, इधर से ये लटकता है, इधर से ये लटकता है, ये खाली रहता है, इधर ये खाली है, इधर ये खाली है। ब्लंट एंड मतलब दोनों बराबर शार्प एज से कट हुआ है, इधर पे भी कुछ प्रेजेंट नहीं है और इधर पे भी ऐसा है, तो इनके बीच में सीलिंग करने का काम कौन करता है? DNA ligase enzyme. Okay, next question, chordae tendineae are found in, chordae tendineae किधर देखने को मिलते हैं हमको? अपने वेंट्रिकल्स में। ओके, ये जो बाइकस्पिड और ट्राइकस्पिड वॉल्व को खोलने में हेल्प करते हैं।
The functional segment of DNA is called as what? हमारे डीएनए का जो फंक्शनल सेगमेंट होता है जिससे प्रोटीन बनती है, उस फंक्शनल सेगमेंट को हम बोलते हैं सिस्ट्रॉन। डीएनए के सेगमेंट्स को न्यूक्लियोटाइड बोलते हैं। रेकॉन मतलब जो रिकॉम्बिनेशन करेगा, म्यूटॉन मतलब जो म्यूटेशन करेगा। फंक्शनल सेगमेंट जिससे प्रोटीन बनेगी that is cistron. Okay, next question, the sum total of genes at any time in a unit of evolution is termed as. Total genes जब आप काउंट करते हो तो उसको हम बोलते हैं जीन पूल। क्या बोलते हैं उसको हम? जीन पूल, यानी कि इवोल्यूशन, यानी आपके पॉपुलेशन में जितने भी ऑर्गेनिजम्स है सबका जीन एक साथ काउंट करना। एक ऑर्गेनिज्म का जीन काउंट करोगे तो उसको जीनोम बोलेंगे। Okay, mushroom is also known as fungus. Yes, हम फंगस खाते हैं। Okay, two rings are there in pyrimidines. देखो प्यूरिन के स्ट्रक्चर में, sorry, two rings are there in purines not in pyrimidines. Purines के पास डबल रिंग कंपाउंड होते हैं, पिरामिडीन्स के पास सिंगल रिंग कंपाउंड होते हैं। मैंने आपको याद रखने के लिए छोटा हिंट क्या बताया था, प्यूरिन का नाम छोटा है मतलब इसका स्ट्रक्चर बड़ा है, इसका नाम बड़ा है मतलब इसका स्ट्रक्चर छोटा है। ऐसे आप एक स्टूपिड हिंट याद रख सकते हो। तो guanine is a purine which shows double ring compound. Fatty acid are glycerol, fatty acid and glycerol are first taken up from alimentary canal by. देखो फैटी एसिड एंड ग्लिसरॉल मिलके क्या बनाते हैं, लिपिड्स। तो ये लिपिड्स कौन एब्जॉर्ब करता है, आपके लिम्फ वेसल्स। कौन एब्जॉर्ब करता है, लिम्फ वेसल्स, यानी कि अपने लैक्टियल्स जो अपने इंटेस्टाइन में प्रेजेंट होते हैं। Okay, next question, which one of the following is plant growth regulator group where some of them can act as weed killer. Weed killer कर, वीड को किल यानी अनवांटेड प्लांट्स को किल करने के लिए हम ऑक्सिन के अलग अलग कॉम्बिनेशन यूज करते हैं। So auxin is the weed killer. Okay, next, high level of urea in blood leads to kidney failure due to uraemia. Urea जब बहुत ज़्यादा हो जाता है तो उसको यूरेमिया बोलते हैं। यूरिकोटेलिज्म में आपका यूरिक एसिड एक्सक्रीट होगा, यूरियोटेलिज्म में यूरिक यूरिया एक्सक्रीट होगा। हिमैट यूरिया यानी ब्लड में यूरिया का कॉन्सेंट्रेशन ज़्यादा हो जाना या यूरिन में ब्लड प्रेजेंट होना। बट यूरेमिया यानी कि आपके किडनी के पास ये ज़्यादा यूरिया जाता है जिसकी वजह से किडनी फेल हो जाती है। यूरियोटेलिज्म यानी यूरिया एक्सक्रीट होना और किडनी फेल होना यानी कि यूरेमिया ज़्यादा हो जाना। Next question, endosperm in angiosperm are. देखो एंडोस्पर्म कब बनता है, जब आपका सेकेंड फर्टिलाइजेशन होता है। ये आपके एग के साथ एक मेल गैमेट आया तो जाइगोट बना, और जब ये सेकेंडरी न्यूक्लियस के पास सेकेंड मेल गैमेट आया तो ये हो गया आपका पोस्ट फर्टिलाइजेशन, यानी फर्टिलाइजेशन होने के बाद आपको जो एंडोस्पर्म मिला वो एंडोस्पर्म कैसा होता है, ट्रिप्लॉइड होता है। Which of the following is chemical method of contraception? Oral contraceptives, jelly and creams. Oral contraceptive में भी हार्मोन्स का लेना देना है ना, और ये भी केमिकल मेथड से ही बनते हैं आपके मेडिसिन, तो all of the above. The fertilization process in which non-motile male gametes are transported up to the female gamete through a pollen tube is called as what? देखो ये आपका पोलन ट्यूब है, ये पोलन ट्यूब के मदद से आपके मेल गैमेट्स आपके फीमेल गैमेट तक जा रहे हैं, तो इसको क्या बोलते हैं हम, सिफोनोगैमी। क्या बोलते हैं इसको, सिफोनोगैमी। मीसोगैमी यानी पोलन ट्यूब जब इंटीग्यूमेंट से एंट्री लेंगे। सिनगैमी यानी fusion of male and female gamete. Chalazogamy यानी चलाजा से एंट्री लेना, एंड सिफोनोगैमी यानी मेल गैमेट को कैरी करना।
तो आई होप आपको आपके सारे क्वेश्चंस के आंसर्स मिल गए होंगे। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन और क्वेश्चन नंबर एटी सेवन का करेक्शन कर लो। बाकी सारे आंसर्स करेक्ट है। फिर भी कुछ डाउट है तो कमेंट में बताओ। अगर मुझसे गलती हुई रहेगी तो वो मैं कमेंट में रेक्टिफाई करके आपको बता दूँगी। और अगर आपकी गलत फहमी होगी, आपको कुछ डाउट होगा तो वो भी हम कमेंट में क्लियर कर देंगे, ठीक है? एक बार पहले टेक्स्ट बुक में चेक कर लेना, उसके बाद बताना, ठीक है? चलो bye bye everybody all the best for your next mock test और याद रखो, मैंने आपको क्या बोला है, टेंशन मत लो, रिलैक्स रहो, पूरा पेपर अच्छे से जाएगा, जितना आता है उतना अच्छे से रिविजन करो, स्ट्रेस मत लो। Bye bye, take care, see you soon.